इलाहाबाद विश्वविद्यालय की प्रोफेसर की एक ऐसी घटना जो सनातन हिंदू धर्म को तार तार कर दिया है और ऐसा वक्तव्य उनका निकला कि जिसको शब्दों को हम आपके समक्ष नहीं रख सकते हैं, लेकिन उनके ऊपर Bajrang dal और विश्व हिंदू परिषद के तमाम कार्यकर्ताओं ने उनके ऊपर एफआईआर किया है और उसके बाद अब गिरफ्तारी की भी मांग कर रहे हैं। क्या है पूरा मामला, हम लोग इन्हीं से जानने वाले हैं। क्या नाम हुआ भाई साहब आपका?
जी, मेरा नाम अमित सिंह है। विभाग के सह संयोजक की जिम्मेदारी है मेरे नाते। डॉक्टर विक्रम हरिजन ने जो यह घटिया स्टेटमेंट दिया है, जो भी उन्होंने यह बयान दिया है, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। उनकी शिक्षा की जान जानकारी लेनी चाहिए। विश्वविद्यालय प्रशासन इस बारे में उनके बारे में पता लगाए, उनका क्या इतिहास रहा, इसकी जानकारी लेकर के उनके खिलाफ शासन प्रशासन अगर कठी कड़ी से कड़ी कार्रवाई करता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर वह कार्रवाई नहीं करता तो जैसी कुंठित दूषित मानसिकता के उस व्यक्तित्व, उस व्यक्ति ने जैसी भी बयान जो भी ट्वीट किया है, उस ट्वीट के माध्यम से उनको हम यह पूरा अवसर देंगे कि जो मुकदमा वो भगवान श्री रामचंद्र जी के ऊपर दर्ज नहीं करा सके, उससे मिलता जुलता मुकदमा हम Bajrang dal विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता उनके साथ ऐसी उनको क्रिया की प्रतिक्रिया दे करके उनको पूरा अवसर देंगे कि डॉक्टर विक्रम ऐसा मुकदमा हम सभी के खिलाफ जरूर दर्ज कराने की आख्या दे सके। और कर्नलगंज थाने के जितने भी स्टाफ हैं, जो भी वहाँ के थाना अध्यक्ष जी हैं, मैं उनसे निवेदन के साथ साथ उनसे यह आग्रह करता हूं कि जल्दी से जल्दी उनके विरुद्ध कोई कार्रवाई करें, अन्यथा हम Bajrang dal विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता अभी इतने कमजोर, इतने लचर या लाच नहीं हुए हैं कि किसी के सामने हमें बार बार गिड़गिड़ाने या किसी के सामने बार बार हमें हाथ फैलाने की आवश्यकता पड़े।
कोई भी कार्य करेंगे आप संविधान के दायरे में ही रहकर तो करेंगे।
बिल्कुल संविधान के दायरे में रह करके करेंगे, संविधान के दायरे में ही रह करके उसके गिरफ्तारी की मांग हम सभी लोगों ने की है। अगर संविधान के दायरे का पालन करके कर्नलगंज थाने के जिला प्रशासन के लोग उनके विरुद्ध कार्रवाई नहीं करते हैं तो निश्चित तौर पर हिंदू समाज के लोग, हम विश्व हिंदू परिषद के लोग, Bajrang dal के लोग उनके विरुद्ध सड़क पर उतरेंगे, उनके कार्रवाई करने की शासन प्रशासन से मांग करेंगे। अगर उनके बस का नहीं रहेगा तो निश्चित तौर पर हम अपने से हमने उन्नीस सौ बानवे में कार्रवाई करके दिखाई है और दोबारा भी करके दिखाने का सामर्थ्य रखते हैं और करके दिखाएंगे।
हाँ जी, अभी हमारे साथ एक और साथी जुड़े हुए हैं और हम आपसे जानना चाहेंगे क्या ऐसी मानसिकता, कैसी उनकी मानसिकता जो इस प्रकार का उनका कमेंटबाजी हो रहा है, ट्विटर पर उन्होंने ट्वीट किया था इस प्रकार के।
उनकी मानसिकता एकदम दूषित हो चुकी है। प्रभु श्री राम, प्रभु श्री कृष्ण के बारे में असंवैधानिक शब्द का प्रयोग कर रहे हैं और समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं। जो हिंदू समाज एक धर्म में एक माला सूत्र में बंधा हुआ है, उसको खंडित करने का इनका विचारधारा है और ये सब इनका राजनीतिक स्टैंड है। और इसी तरह 2019 में शिवलिंग के बारे में भी बोला गया था इनकी तरफ से, तो उस समय बच्चों से कहते थे कि देखो मैं शिवलिंग में ऐसा ऐसा किया हूँ, मुझे कुछ हुआ।
हम्म, हम्म,
अगर ईश्वर के प्रति उनका इतना घटिया विचार है, इतना सामर्थ्य अगर है, तो एक काम करें, बहुत से धर्म हैं, पंथ हैं, ऐसे हैं, उनके बारे में बोलना सीखे पहले।
जी, हम्म।
उनके बारे बोलें। एक हिंदू धर्म ऐसा है जिनके बारे में सबको जो जिसको मुंह उठा चले हैं बोलने के लिए, और भी पंथ हैं।
Hindu sangathan को उदार माना जाता है इसलिए ऐसे शब्दों का प्रयोग हो रहा है क्या?
Hindu sangathan नहीं, हिंदू समाज उदार है, समा है।
हम्म।
सब कुछ हिंदू समाज के अंदर है, लेकिन वक्त आने पे त्रेता में श्री प्रभु राम जी आए थे, द्वापर में श्री कृष्ण भी आए थे।
हम्म।
अगर मर्यादित हैं तो द्वापर में भी जो जैसा किया उसको वैसा ही कृष्ण भगवान ने दिया।
जी।
अभी हम लोग त्रेता युग वाले काम कर रहे हैं मर्यादित होकर, अगर श्री कृष्ण वाला काम करेंगे तो उनके जवाब उनकी तरह ही दिया जा सकता है।
ये प्रोफेसर साहब को यह बताने की आवश्यकता है, आपके माध्यम से मैं बता देना चाहता हूँ कि ये दिल्ली का जेएनयू नहीं है, ये शहीद शहीद पद्मलाल की धरती है, यह तीर्थराज प्रयाग की धरती है।
जी।
उनकी ताबूत में एक एक कील ठोकने का काम विश्व हिंदू परिषद इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र छात्राएं करेंगे। जो स्टेटमेंट उन्होंने जारी किया है, जो भी बयान उसने प्रभु हम सभी के आराध्य मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी महाराज के बारे में जो भी उन्होंने स्टेटमेंट जारी किया है, तत्काल प्रभाव से कर्नलगंज थाने के थानाध्यक्ष और जिला प्रशासन के लोगों से मैं निवेदन करता हूं कि ऐसे निरंकुश, ऐसे अमर्यादित शब्दों का प्रयोग करने वाले व्यक्ति को तुरंत तत्काल प्रभाव से गिरफ्तार करके उसे जेल भेजने का कार्य करें और उसके ट्वीट को तुरंत हटवाने का काम करें। अन्यथा अगर उनके बस का नहीं है तो हिंदू समाज आज भी अपने आप में अपने आप में सामर्थ्य रखता है कि उनके विरुद्ध कार्रवाई करवा सकता है।
पूरब का ऑक्सफोर्ड कहे जाने वाला इलाहाबाद विश्वविद्यालय, उनकी प्रशासन से क्या मांग करेंगे?
हम सभी भी विश्वविद्यालय के छात्र रहे हैं। ये जो निरंकुश बयान इस व्यक्ति ने दिया है, डॉक्टर विक्रम ने जो दिया है, इसके पूर्व जेएनयू में हम लोग सुना करते थे कि भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। हमारे विश्वविद्यालय के कई प्रोफेसर अपनी छाती चौड़ी करके कहते थे कि कभी विश्वविद्यालय में ऐसी हरकत हुई तो वहाँ उसकी आखिरी ताबूत, वहाँ पे उसकी ताबूत में कील ठोकने का काम किया जाएगा। लेकिन इस निरंकुश व्यक्ति ने हमारे पूरब के ऑक्सफोर्ड को भी दूषित करने का, उसको उसके नाम पे एक काला धब्बा लगाने का इस व्यक्ति ने काम किया है। मैं कॉलेज प्रशासन से भी कहूँ, निवेदन करूंगा कि ऐसे व्यक्ति की डिग्रियों की जांच करवा करके इसके विरुद्ध कार्रवाई की कृपा करें।
चलिए देखिए एक और भाई साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं और आपकी तरफ से क्या प्रतिक्रिया है इस इस कमेंटबाजी को लेकर के?
ये डॉक्टर विक्रम की पहले तो जांच हो कि यह है कौन।
हम्म।
मुझे लगता है ये हलाला की नाजायज़ पैदाइश है, जिसने जिस प्रकार से हिंदू सौ करोड़ हिंदुओं का अपमान किया है, ये हिंदू धर्म, ये हिंदुत्व का बहुत बड़ा अपमान है और हिंदू इसके प्रति बहुत आक्रोशित है। यहाँ तक कि जो छात्र है, छात्र भी आक्रोशित है।
जी।
हम तब तक इंतजार कर रहे हैं जब तक प्रशासन ने हमसे कहा है कि हम जांच करके इसकी गिरफ्तारी करेंगे।
हम्म।
अगर प्रशासन गिरफ्तारी नहीं करता है तो Bajrang dal अपने स्तर से कार्रवाई करेगा।
जी।
हम कानून के दायरे में काम करेंगे, लेकिन हम अपने स्तर से काम करेंगे। इसलिए प्रशासन से भी निवेदन है और कॉलेज प्रशासन से भी निवेदन है कि इसको तत्काल प्रभाव से या तो बर्खास्त करें, जेल में डालें, तभी हम शांत रह सकते हैं, वरना अब ये आग जल गई है तो जलती रहेगी जब तक गिरफ्तार नहीं हो जाएगा।
जी।
हम पूरे काम मर्यादित ढंग से करेंगे, क्योंकि ये हिंदू धर्म की भावनाओं को पूरी तरह से आहत किया गया है। माँ दुर्गा के बारे में इस प्रकार, वो भगवान श्री राम के बारे में, भगवान श्री कृष्ण के बारे में इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया गया है कि हम उसको बोल नहीं सकते हैं।
जी जी।
तो ये व्यक्ति है कौन? डॉक्टर विक्रम नाम इसका है, तो विक्रम नाम फर्जी रखाया है या ओरिजिनल है, इसकी भी जांच होनी चाहिए कि कोई जिहादी तो नहीं है।
जी।
तो आपके माध्यम से ये खबर उसके कानों तक भी जानी चाहिए कि हम पूरा हिंदू समाज आक्रोशित है और दोबारा ऐसी हरकत ना हो, इसके लिए वो अपने वाणी को सुधार ले और प्रशासन जल्दी से गिरफ्तार करे।
जी। जी। जी जी। चलिए देखिए, हमारे साथ तमाम Hindu sangathan के लोग जुड़े हुए थे और जैसा भाई साहब ने कहा था कि शिवलिंग पर इसके पहले भी वक्तव्य आए थे, उसके बाद ये लगभग 12 महीनों तक लापता भी रहे थे बीच में जो है, और उसके बाद फिर से
आपकी लापता भी होंगे तो जहाँ रहेंगे वहाँ खोज के निकालेंगे इनको।
हम्म।
खोज के निकालेंगे, खोद के निकालेंगे और फिर ऐसा दफन करेंगे कि दोबारा कभी अपना विषदंश नहीं निकाल पाएंगे। इस चीज़ के लिए।
संवैधानिक तरीके से संगठन के दृष्टिकोण से जैसा उचित रहेगा, जहाँ तक जाना पड़ेगा वहाँ तक जाएंगे।
जी। जी।
जी ठीक।
चलिए फिलहाल ऐसे ही खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ।